हेलो एवरीवन, आज है फोर्थ अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Zomato के बारे में। देखिए, Zomato के शेयर में आज खुलते ही साढ़े दस से ग्यारह परसेंट की बड़ी तेज़ी देखने को मिली, क्योंकि कल इनके जो रिजल्ट्स आए थे वो काफ़ी अच्छे थे। जिस चीज़ का इंतज़ार हो रहा था वो कल होती हुई नज़र आई। बातचीत करेंगे इस वीडियो में कि नंबर्स कैसे रहे, इसके अलावा लॉन्ग टर्म का यहाँ पर क्या आउटलुक हो सकता है, इसके अलावा जो बड़े बड़े ब्रोकरेज हाउसेस की जो कमेंट्री निकल कर आई है वो क्या बता दी है। देखिए, वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो 95 96 रुपीज़ का शेयर है, साढ़े दस परसेंट की तेज़ी पिछले एक महीने में देखो तो 27% की बड़ी रफ्तार इसने दिखाई है और 73 रुपीज़ से 96 रुपीज़ पर यह पहुंचा है। तो काफ़ी अच्छी तेज़ी है, आज बड़ी रफ्तार नतीजे के बाद देखने को मिली। एक साल की अगर हम बात करें तो पैंसठ परसेंट की रफ्तार है और इसका जो लोअर प्राइस बना था वो तकरीबन 45 रुपीज़ के करीब था। तब से लेकर अब तक देखें तो पैसा डबल कर दिया है इसने। अगर इसके लोअर प्राइस से कंपेयर करेंगे तो डेफिनेटली पैसा डबल हो चुका है और लगातार भागा है, ये लगातार तेज़ी देखने को मिली है। क्योंकि देखो, लगातार एक्सपेक्टेशन भी करी जा रही थी कि बहुत जल्दी कंपनी प्रॉफिटेबल हो जाएगी, प्रॉफिटेबल हो जाएगी, और वो देखने को मिल गया, फाइनली वो देखने को मिल गया, जिसके चलते कह सकते हैं कि चीज़ें बदलती हुई यहाँ पर नजर आई। Zomato को लेकर अगर हम बात करें तो आज खुलते ही अभी जस्ट नौ बजकर पैंतीस मिनट हुई है और आज वॉल्यूम अगर आप देखोगे तो चौदह करोड़ पचहत्तर लाख से भी ज़्यादा की क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं। तो भैया खुलते ही इतने बड़े वॉल्यूम्स देखने को मिल रहे हैं। शायद जब मार्केट क्लोज होगा आज तो मुझे लगता है कि 30 से 35 या 40 करोड़ तक के वॉल्यूम शायद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाए, तो कोई हैरानी वाली बात नहीं होगी। आज ये ट्रेंड में रहने वाला है। अगर बात करें हम Zomato के बारे में तो देखिए, Zomato को लेकर according to money control user 27% लोग कह रहे हैं बेचो, 73% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। Zomato के बारे में अगर देखें तो जो ब्रोकरेज हाउस की कमेंट्री है उसके बारे में अगर हम चले तो भैया शेयर ने बड़ी रफ्तार पकड़ी ज़रूर है। और अगर हम यहाँ पर देखो तो आफ्टर क्वार्टर रिजल्ट काफ़ी जो स्टॉक का, काफ़ी जो ब्रोकरेज हाउसेस है, ठीक है, उनकी सलाह यहाँ पर बाइंग की देखने को मिल रही है। यहाँ पर देखो तो Zomato even deliver a gross order value growth from the quarter, तो ये अच्छे जीओवी में जो ग्रोथ देखने को मिला तो वो एक बेहतर चीज़ है इनके लिए। इतना ही नहीं, अगर कंपनी के बारे में अगर हम बात करने जाए तो जेएम फाइनेंशियल का कहा कहना है कि Zomato का शेयर 35% अप है since March quarter. It expect the momentum to sustain. उनका मानना है कि अभी भी ये जो मोमेंटम है वो सस्टेनेबल रह सकता है as the marge market is largely capturing value attributable food delivery business. और उनका ये कहना भी है कि एक सौ पंद्रह रुपये का टारगेट है, अपना टारगेट इन्होंने रिवाइज भी किया हुआ है, अपनी टॉप पिक में इसको रखा ज़रूर है। इतना ही नहीं, नुवामा की अगर हम बात करें तो उनका भी जो टारगेट प्राइस है वो एक सौ दस रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है। मोतीलाल ओसवाल की अगर हम बात करने जाए तो Motilal Oswal security estimate Zomato to turn positive on reported EBITDA by March quarter and see it's delivering 5% EBITDA margin in financial year 2025। उनकी भी अगर बात करें तो we maintain buy rating with target of 110।
ठीक है। और जेफरीज की अगर हम बात करें तो जेफरीज ने भी एक सौ तीस रुपये का टारगेट यहाँ पर दिया हुआ है। अगेन मैं कह दूँ ये जो टारगेट्स दिए जा रहे हैं वो एक साल के टारगेट्स होते हैं, तो ये अज्यूम ना करा जाए कि भैया बहुत जल्दी ये अचीव हो जाएंगे, हो भी सकते हैं, टाइम भी लग सकता है, ठीक है। इतना ही नहीं, Zomato को लेकर अगर हम बात करें, इनके वैल्यूएशन के हिसाब से अगर हम बात करें तो भैया इक्यावन परसेंट एनालिस्ट अभी भी कहते हैं खरीदारी करो, इक्यावन परसेंट। और जो नंबर्स आए, अब सीधा उसकी तरफ अगर हम चले तो नंबर्स में लगातार तेज़ी आई है। आप देख सकते हैं कि जून दो हज़ार बाईस के क्वार्टर में इनका जो रेवेन्यू था वो एक हज़ार पाँच सौ अस्सी करोड़ का था और उस टाइम उनको एक सौ पचासी करोड़ का नुकसान हुआ था, लॉस में थी कंपनी। सितंबर में एक हज़ार आठ सौ तीस करोड़ का रेवेन्यू रहा, ढाई सौ करोड़ का लॉस कर गई कंपनी। दिसंबर में दो हज़ार एक सौ इक्कीस करोड़ का रेवेन्यू रहा, साढ़े तीन सौ करोड़ का लॉस कर गई कंपनी। तो यहाँ पर देख रहे हो रेवेन्यू तो बढ़ रहा है लेकिन लॉस भी हो रहा है कंपनी को ज़्यादा। मार्च में अगर आप देखो तो दो हज़ार दो सौ सत्ताईस करोड़ का रेवेन्यू रहा, लेकिन फिर भी लॉस रहा एक सौ नब्बे करोड़, हालांकि लॉस कम हुआ था। जून में चीज़ें बदल गई, दो करोड़ मुनाफा कमाया है इन्होंने। हालांकि कुछ मीम्स भी बन रहे हैं इसके ऊपर, लेकिन फिर भी कंपनी ने दो करोड़ का मुनाफा कमाया है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और रेवेन्यू भी तकरीबन दो हज़ार छह सौ करोड़ के आसपास देखने को मिल रहा है, जो कि अच्छा रेवेन्यू है भैया, ख़राब रेवेन्यू नहीं है, तो बढ़ रहा है। उसके लिए कुछ अच्छे डिसीजन इन्होंने पास्ट में लिए थे। हम सब जानते हैं कि इवन जो Zomato के ऊपर इससे पहले भी मैं, मैंने वीडियो बनाए थे, तो वहाँ पर मैंने कहा था कि कंपनी की जो नेक्स्ट स्ट्रेटजी है वो यही थी कि उन्होंने अपने कई सारे ऑपरेशंस बंद किए थे उन शहरों में जहाँ से उतना अच्छा इनको रेवेन्यू नहीं मिल रहा था, जहाँ से उतने अच्छे ऑर्डर्स नहीं आ रहे थे, वहाँ पर उन्होंने अपना बिजनेस बंद किया। मतलब तकरीबन दो सौ बीस, दो सौ पच्चीस जैसे शहरों में Zomato ने अपना कारोबार बंद किया था। तो ये बड़ी बात थी ताकि भैया कंपनी जो है वो अपने खर्चे को कम कर पाए, और ये उसी का नतीजा है कि कंपनी प्रॉफिटेबल हो पाई है। और अभी उम्मीद हम यही करेंगे कि भैया आगे भी ये सिलसिला जारी रहे इनका, आगे भी कंपनी जो है वो प्रॉफिटेबल बनी रहे। तो ये रिजल्ट्स अच्छे आए हैं, जिसके चलते अगर देखोगे तो आज पूरा सिनारियो चेंज होता नज़र आया। आज खुलते ही बड़ी रफ्तार पकड़ ली ना। एक्चुअली में अगर हम देखें तो ninety six point eighty five rupees पे गया था, अब थोड़ा सा करेक्शन यहाँ पर बन रहा है, लेकिन Zomato ने अच्छी खासी रफ्तार पकड़ी है। और देखो अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो कर रहे हो तो मैंने पहले भी कहा था कि देखो यार शेयर में गिरावट आई ज़रूर है जब एक जब ये गिर रहा था। मैंने कहा था कि देखो मैनेजमेंट कोशिश कर रहा है बहुत जल्दी प्रॉफिटेबल होने की। इससे पहले के क्वार्टर में उन्होंने अंदाज़ा दिया था कि भैया हम प्रॉफिटेबल बन जाएंगे, लेकिन जब रिजल्ट्स आए तो प्रॉफिटेबल बने नहीं थे। उसके बाद इन्होंने कुछ बड़े डिसीजंस भी लिए, जैसे कि बड़े शहरों से, मतलब बड़े शहरों में तो रहे, लेकिन जो छोटे शहर थे जहाँ पर इनका ऑपरेशन चल रहे थे लेकिन ज़्यादा रेवेन्यू कुछ निकल कर नहीं आ रहा था, वहाँ से इन्होंने अपना बिजनेस को वाइंड अप किया, जो इनका काफ़ी अच्छा डिसीजन था। और उसके बाद इन्होंने अपने खर्चे भी कम किए। तो ये एक बेहतर चीज़ थी जिसके चलते कह सकते हैं कि कंपनी जो है वो धीरे धीरे प्रॉफिटेबल की तरफ आई है, जो कि अच्छी बात है। और कहीं ना कहीं Zomato को लेकर मैं कहूँगा कि चीज़ें बेहतर होती नज़र आ रही है। लेकिन हाँ, देखो यार, एक चीज़ समझो कि कहाँ पर सस्ता है कहाँ पर महंगा है, ठीक है। अगर मैं पिछले पाँच साल का ग्राफ देख रहा हूँ तो ये डेफिनेटली एक बहुत बड़े लेवल से गिरकर आया, एक सौ पचपन से गिरकर नीचे आया है ये। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो कर रहे हो, कई बार मैंने कहा कि देखो जब तक ये अपने आईपीओ प्राइस से नीचे है खरीदारी के मौके हैं। आईपीओ जो प्राइस था वो सेवेंटी सिक्स रुपीज़ का था। अगर आप मेरी प्रीवियस वीडियोस को देखो तो हर बार मैंने कहा है कि रिस्क लेना है तो ले सकते हो जब तक ये अपने आईपीओ प्राइस के नीचे है। और काफ़ी सारे मौके थे भी सही, ठीक है। लंबे समय तक ये सेवेंटी सिक्स रुपीज़ से नीचे ट्रेड करता रहा काफ़ी लंबे समय से, और अभी जब बड़ी रफ्तार इसने दिखाई है, मुझे लगता है कि शायद आज जो है ना सुबह यहाँ पर बारह परसेंट की तेज़ी ज़रूर थी। अभी जब हम बात कर रहे हैं शायद जो तेज़ी है वो दस परसेंट से भी कम की रह गई है। और मुझे लगता है कि जब आज मार्केट क्लोज होगा तो ये जो तेज़ी है Zomato में वो शायद आपको देखने को मिलेगी, तकरीबन सात आठ परसेंट की तेज़ी देखने को मिल जाएगी यहाँ पर। तो बड़ी रफ्तार आई यहाँ पर, लेकिन बाद में थोड़ा बहुत करेक्शन भी देखने को मिल रहा है। और जब क्लोज होगा तो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ कि मतलब यहाँ पंद्रह बीस परसेंट की तेज़ी होगी, वो मुझ मैं, मैं अभी के लिए एक्सपेक्ट यहाँ पर नहीं कर रहा हूँ। बाद में कुछ हो जाए कुछ कह नहीं सकते, लेकिन हाँ, और अगेन मैं कहूँगा कि यहाँ पर एक, एक रेजिस्टेंस बनेगा बीच बीच में। और जहाँ तक मुझे लगता है कि जो शॉर्ट टर्म का रेजिस्टेंस इनके लिए होना चाहिए वो शायद एक सौ पाँच से एक सौ दस रुपये का रेंज यहाँ पर हो सकता है एक रेजिस्टेंस के तौर पर। तो वहाँ पर प्रॉफिट टेकिंग के शायद मौके बनते नज़र आ सकते हैं। और उसके बाद जब ये वापस गिरकर नीचे आएगा तो दोबारा यहाँ पर बाइंग के मौके बनेंगे। कंपनी अच्छी है, बर्बाद होने वाली कंपनी नहीं है। हालांकि हमने स्विगी में जिस तरीके से दिक्कतें देखी, जैसे कि इनकी वैल्यूएशन को कम होते देखा स्विगी में, Zomato के लिए भी वो दिक्कत थी ज़रूर। और अभी Zomato के लिए एक दिक्कत जो आने वाले दौर में देखने को मिल सकती है वो छुपी है इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न में। अगर आप Zomato का शेयर होल्डिंग पैटर्न देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि fifty four point forty two percent की होल्डिंग एफ I लेकर बैठे हुए हैं। एफ I में कई सारे ऐसे लोग हैं जो अर्ली इन्वेस्टर्स हैं, जो एग्जिट ढूंढ रहे हैं। और जब भी शेयर में बड़ी रफ्तार आती है भैया, अर्ली इन्वेस्टर आते हैं, अपने शेयर्स को बेचना शुरू कर देते हैं। और मुझे लगता है कि ये आ, कुछ टाइम के बाद ये देखने को मिलेगा। अब जो तेज़ी आई है ना इस अच्छे रिजल्ट्स के बाद, लिख के ले लीजिए कि आज से एक हफ्ता या दो हफ्तों में ऐसी खबर आई कि किसी एक बड़े इंस्टीट्यूशन ने शेयर में बिकवाली करी, जो अर्ली इन्वेस्टर होगा यहाँ पर, तो वो खबर आएगी यहाँ पर, क्योंकि वो चीज़ हमने पेटीएम में देखी है, तो शायद यहाँ पर भी वो चीज़ें रेप्लिकेट हो सकती है। और देखा जाए तो एफ I बहुत बड़ी क्वांटिटी में है यहाँ पर, तो वो बीच बीच में एग्जिट लेते नज़र भी आएंगे आपको। म्यूचुअल फंड के पास 8.30% की क्वांटिटी है, 1.63% अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है। रिटेल और अदर की मिलाकर बनती है 35.65%, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 5.75% की क्वांटिटी में है, अदर पार्टीज 29.90% की क्वांटिटी लेकर बैठी हुई है। तो देखिए ओवरऑल मैं इतना कहूँगी कंपनी अच्छी है, ख़राब नहीं है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि आने वाले दौर में आपको थोड़े बहुत प्रॉफिट टेकिंग यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि अर्ली इन्वेस्टर है वो भैया प्रॉफिट टेकिंग करने की कोशिश भी करते नजर आएंगे। बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें, चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Zomato के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.